हलो बच्चो कैसे हैं आप आज हम करेंगे बच्चो अपोजेट्स क्या करेंगे बच्चो आज हम अपोजेट्स आज हम सीखेंगे अपोजेट्स वार्ट विद पिक्चर्स ओके बच्चो अपोजेट्स क्या होते हैं एक दूसरे से बिल्कुल अलग ओके बच्चो एक दूसरे से बिल्कुल टिफ्रेंट चलो आओ मेरे साथ हम करते हैं अपोजेट्स देखो बच्चो कि क्या है लॉयान देखो बच्चो दे लॉयान इस बिग ओके and the rat is small जो हमारा लोयन है वो बिग है यानी बड़ा है और जो हमारा रैट है छोटा सा है ओके बच्चो, क्या हुआ? तो यह एक दूसरे से बिलकुल डिफरेंट है लोयन हमारा बिग है और रैट स्मोल है ओके, नेक्स्ट है बच्चो, एक शिप एंड लैम वेड और उसका बच्चा, जो शिप है वो हमारी बिग है और जो उसका बेवी है वो स्मोल है ओके बच्चो, नेक्स्ट से बच्चो, केट एंड कीटन जो हमारी केट है, हमारी केट है, वो बिग है जो उसका छोटा सा बेवी है, वो क्या है स्मोल ओके नेक्स है बच्चो होस एंड फार जो होस है वो बिग है और जो उसका बेवी है वो स्मॉल है ओके बच्चो होपसो आपको पता चल गया होगा बिग और स्मॉल में डिफरेंस एक दूसरे की अपोजिट है ओके बच्चो अब हम चलते हैं नेक्स्ट देर रैबिट इस फास एंड तोडराज इस जो जो हमारा रैबिट है वो तेज दोड़ता है है न बच्चो जो हमारा कच्चुवा है वो स्लो चलता है ओके बच्चो अधर रैबिट इस फास एंड तोडराज इस इस जो जो चलता है ना हमारा कच्चुवा येस, next से बच्चो, next से बच्चो, grandmother, grandmother slow चलते हैं न, दीरे दीरे, हमारी दादी जी धीरे दीरे चलते हैं न, और बच्चे fast भाल सकते हैं, okay बच्चो, ये एक दुसरे के opposite हैं येस, slow and fast, next से बच्चो, The boy is fat and the girl is thin जो लड़का है वो मोटा है जो लड़की है वो थिन है यानि पतली है ये एक दूसरे के अपोजिट है ना बच्चो Yes Next देखो बच्चो Fat and thin जो हमारी डोल है वो fat है यानि मोटी है और जो हमारा rat है वो थिन है यानि पतला है ओके बच्चो अब चलते हैं next Fat and thin काव है वो fat है और जो उसका बच्चा है काव वो थिन है यानि पतला है है ना बच्चो अब चलते हैं हम next The log is heavy and the leaf is light जो हमारा लोग है लकडी का गठा है वो काफी हैवी है जो हमारा leaf है यानि पत्ता है वो काफी हलका है है न बच्चो एक दूसरे के अपोजिट है ना heavy and light नेक्स है बच्चो बी and cat जो cat है वो हमारी heavy है मक्खी है वो हमारी light है नेक्स है बच्चो नेक्स है बच्चो जो हमारी आइस क्रिम है वो cold है यानि ठंडी है वे न बच्चो ये एक दूसरे के opposite येस अब हम चलते हैं next रोहन is happy and सोहन is sad जो रोहन है वो happy है बच्चो वो हस रहा है और सोहन है वो sad है भी उसका मौल ओफ है है न बच्चो जब हमें डाट परती है तो हम sad हो जाते हैं न येस जब ममा से या टीचर से डाट परती है sad हो जाते हैं न है happy and sad ठिंक्यू बच्चो थेंक्स फोर वोचिंग दोंट पोर्गेट तू सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर करें बच्चो